नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Rajasthan Gk के 1000 multiple choice question online test series का टेस्ट नंबर दो के बारे में। एक पहले अपलोड हो चुका है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो उसको भी देख लेना, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें अपन ने पचास तक के क्वेश्चन देख लिए थे। अब आज की इस वीडियो में अपन आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे, तो यह वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अपन ने ऑनलाइन टेस्ट नंबर फर्स्ट में पचास तक के क्वेश्चन देख लिए थे, अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर इक्यावन से। तो आप सभी को भी इसका आंसर बताना है, कमेंट बॉक्स में टाइप करके सभी क्वेश्चंस का आंसर बताना है। और सभी दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि एक बार वीडियो को जरूर शेयर कर देना है, सभी ग्रुपों में शेयर कर दीजिए फटाफट से। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर इक्यावन से। निम्न में से किस राजपूत शासक ने अकबर के नागौर दरबार में उपस्थित होने के बावजूद उसकी अधीनता स्वीकार नहीं की? इनमें से कौन सा है? ऑप्शन ए दे रखा है महाराणा उदय सिंह, बी दे रखा है महाराणा प्रताप, सी दे रखा है महाराणा कल्याणमल, डी दे रखा है महाराव चंद्रसेन। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा कि किस राजपूत शासक ने अकबर के नागौर दरबार अर्थात 1570 ईस्वी में उपस्थित होने के बाद बावजूद भी उसकी अधीनता स्वीकार नहीं की थी? तो इनमें से कौन है? फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराव चंद्रसेन। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, धारी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है? गरासिया जनजाति, मीणा जनजाति, सहरिया जनजाति या भील जनजाति? तो धारी संस्कार इनमें से किस जनजाति में प्रचलित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। तो फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों धारी संस्कार है वह राजस्थान के सहरिया जनजाति में प्रचलित है। किस जनजाति में है? सहरिया जनजाति में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राणा पूंजा किस राजा का सेनापति था? राणा पूंजा था वह किस राजा का सेनापति था? राणा सांगा का, राणा कुंभा का, राणा प्रताप का या पृथ्वीराज चौहान का? तो इनमें से किसका सेनापति था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा राणा पूंजा था वह था राणा प्रताप का। किसका सेनापति था? राणा प्रताप का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा वीर विनोद पुस्तक के रचयिता कौन है? सूर्यमल मिश्रण, श्यामल दास, गोविंद दान देता या कन्हैयालाल सेठिया? तो वीर विनोद पुस्तक है उसके रचयिता कौन थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा श्यामल दास। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, कृष्ण मृग किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? सीता माता अभ्यारण्य, रणथंभौर अभ्यारण्य, सरिस्का अभ्यारण्य या ताल छापर अभ्यारण्य। तो कृष्ण मृग है वह किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ताल छापर अभ्यारण्य में पाए जाते हैं। कृष्ण मृग कहाँ पाए जाते हैं? ताल छापर अभ्यारण्य में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति को किसने प्रतिष्ठित कराया था? ऑप्शन ए दे रखा महाराणा राज सिंह ने, महाराणा प्रताप ने, महाराणा सांगा ने या महाराणा कुंभा ने। तो नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति को किसने प्रतिष्ठित किया था अर्थात कराया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराणा राज सिंह ने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्न में से किस जिले से चंबल नदी नहीं गुजरती है? इनमें से किस जिले से चंबल नदी नहीं गुजरती है? चित्तौड़गढ़ से, कोटा से, झालावाड़ से या धौलपुर से? तो इनमें से किस जिले से चंबल नदी नहीं गुजरती है? क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है? नहीं गुजरती है। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा झालावाड़ जिले से चंबल नदी नहीं गुजरती है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को स्थापित वृहद राजस्थान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन ए दे रखा है लाल बहादुर शास्त्री, बी दे रखा है गोकुल भाई भट्ट, सी दे रखा है हीरालाल शास्त्री, डी दे रखा है मथुरा दास माथुर। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को स्थापित वृहद राजस्थान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हीरालाल शास्त्री। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्न में से किसने माउंट आबू के राजस्थान में विलय में महत्वपूर्ण योगदान दिया? ऑप्शन ए दे रखा हीरालाल शास्त्री, बी दे रखा सिद्धराज डड्डा, सी दे रखा गोकुलभाई भट्ट, डी दे रखा विश्व मोहन भट्ट। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा गोकुलभाई भट्ट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, महर्षि दयानंद का स्वर्गवास निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? जयपुर, अलवर, अजमेर या जोधपुर? राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों महर्षि दयानंद का स्वर्गवास किस स्थान पर हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर में हुआ था। कहाँ होता? अजमेर में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दक्षिणी राजस्थान की जनजातियों में बडालिया का क्या अर्थ है? बडालिया शब्द का क्या अर्थ है? ऑप्शन ए दे रखा दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला, बी दे रखा भोपा जी से आशीर्वाद लेने की प्रथा, सी दे रखा विवाह के अवसर पर पहना जाने वाला आभूषण, डी दे रखा पुत्र जन्म के अवसर पर मनाए जाने वाला उत्सव। तो दक्षिणी राजस्थान की जनजातियों में बडालिया का क्या अर्थ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो दोस्तों बड़ालिया शब्द है, इसका मतलब होता है कि दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला। क्या होता है? दो पक्षों के मध्य विवाह संबंध में मध्यस्थता करने वाला ही क्या कहलाता है? बड़ालिया कहलाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान का जलियांवाला बाग के नाम से प्रसिद्ध स्थान मानगढ़ धाम किस जिले में स्थित है? उदयपुर में, बांसवाड़ा में, बीकानेर में या जोधपुर में? तो कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा में। कहाँ स्थित है मानगढ़ धाम? बांसवाड़ा में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से कौन टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक था? अमीर खां पिंडारी, गुलाब खां कायम खानी, सी दे रखा नवाब मोहम्मद शाह, डी दे रखा हसन खां मेवाती। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अमीर खां पिंडारी। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा सवाई जयसिंह द्वारा निर्मित वैद्यशालाएं अर्थात जंतर मंतर निम्न में से किस शहर में नहीं है? दिल्ली में, मथुरा में, उज्जैन में या भोपाल में? तो इनमें से किस शहर में नहीं है? क्या बताना है किस शहर में नहीं है। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा भोपाल में नहीं है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा भील गरासिया जनजाति में दापा का क्या अर्थ है? दापा शब्द है, इसका अर्थ क्या है बताना है फटाफट से। ऑप्शन ए दे रखा है कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष से कन्या के बदले में धनराशि लेना, बी दे रखा है वर पक्ष द्वारा कन्या पक्ष से भोज एवं धनराशि लेना, सी दे रखा है दोनों पक्षों द्वारा मिलकर विवाह का खर्च वहन करना, डी दे रखा है कन्या पक्ष द्वारा पुत्र जन्म पर आयोजित होने वाले उत्सव का खर्च वहन करना। तो भील गरासिया जनजाति में दापा का क्या अर्थ होता है? दापा शब्द होता है, उसका क्या अर्थ होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कन्या पक्ष द्वारा वर पक्ष से कन्या के बदले में धनराशि लेना। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किस शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से है? कथकली, कुचिपुड़ी, कथक या भरतनाट्यम। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? शास्त्रीय नृत्य की उत्पत्ति का संबंध राजस्थान से है, किस नृत्य का है? किस शास्त्रीय नृत्य का है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कथक नृत्य का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए दे रखा सज्जनगढ़ उदयपुर, बी दे रखा नाहरगढ़ अजमेर, सी दे रखा मेहरानगढ़ जोधपुर, डी दे रखा लोहागढ़ भरतपुर। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा?
तो दोस्तों सज्जनगढ़ उदयपुर ये तो सही है, दूसरा दे, दे रखा है मेहरानगढ़ जोधपुर ये भी सही है, लोहागढ़ भरतपुर ये भी सही है। तो इनमें से सुमेलित कौन सा नहीं है? नाहरगढ़ अजमेर सुमेलित नहीं है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ये क्या है? ये नाहरगढ़ अजमेर नहीं है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजपूताना नामक का प्रयोग सर्वप्रथम कब एवं किसने किया था? 1800 ईस्वी जॉर्ज थॉमस ने, 1890 ईस्वी विलियम बेंटले ने, सी दे रखा 1922 ईस्वी सर जॉन ने, डी दे रखा 1902 ईस्वी लॉर्ड कर्जन ने। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से? राजपूताना का नाम प्रयोग सर्वप्रथम कब एवं किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1800 ईस्वी में लिया था जॉर्ज थॉमस ने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जयपुर में, अजमेर में, अलवर में या सीकर में? तो उदयनाथ पर्वत वह वह राजस्थान के किस जिले में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अलवर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान में शीतकाल में होने वाली वर्षा अर्थात जिसे माउट कहते हैं वह किन कारणों से होती है? शीतकाल में होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? माउट कहा जाता है। तो वह किन कारण से होती है? ऑप्शन ए दे रखा दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी हवाओं के कारण, बी दे रखा पश्चिमी विक्षोभ के कारण, सी दे रखा पछुआ हवाओं के कारण, डी दे रखा हिमालय से टकराकर वापस लौटती मानसूनी हवाओं के कारण। तो राजस्थान में शीतकाल में होने वाली जो वर्षा होती है अर्थात जो माउट होती है वह किस कारण से होती है, इसका मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिमी विक्षोभ के कारण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर राजस्थान के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? क्वेश्चन दे रखा है क्या, वर्ष 2011 की जनगणना जनगणना के आधार पर राजस्थान के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं को बताना है। ऑप्शन ए दे रखा सर्वाधिक महिला साक्षरता जयपुर में है, बी दे रखा न्यूनतम महिला साक्षरता जालोर में है, सी दे रखा महिला साक्षरता में सर्वाधिक वृद्धि डूंगरपुर में है, डी दे रखा है न्यूनतम पुरुष साक्षरता प्रतापगढ़ में है। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से इसका आंसर बताना है। इनमें से कौन सा कथन गलत है, गलत को बताना है अर्थात सही नहीं है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्वाधिक महिला साक्षरता जयपुर में है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये, ये सही नहीं है, ये शब्द क्या है? सही नहीं है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए दे रखा है विजयदान देथा, बी दे रखा विजय सिंह पथिक, सी दे रखा माणिक्यलाल वर्मा, डी दे रखा शिवचंद भरतिया। तो इनमें से बातारी फुल फुलवारी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? बातारी फुलवारी नामक ग्रंथ है उसके रचयिता को बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा विजयदान देथा। कौन है? विजयदान देथा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा अरावली पर्वत श्रृंखला की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कुंभलगढ़, नागपाड़, शेर या अचलगढ़? तो अरावली पर्वत श्रृंखला है उसकी दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा शेर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थान के किन जिलों के पुलिस अधिकारियों को कार्यपालक मजिस्ट्रेट को शक्तियां प्राप्त है? जयपुर एवं कोटा, जयपुर एवं जोधपुर, जयपुर एवं अजमेर, केवल जयपुर। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर और जोधपुर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रहेगा जयपुर शहर को गुलाबी रंग किस राजा के द्वारा दिया गया है? प्रताप सिंह द्वारा, राम सिंह द्वितीय द्वारा, सवाई जयसिंह द्वारा या ईश्वर सिंह द्वारा? तो जयपुर शहर को गुलाबी रंग किस राजा के द्वारा दिया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राम सिंह द्वितीय द्वारा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रहेगा निम्न में से किस स्थान पर इतिहास में जौहर होने का उल्लेख नहीं पाया जाता है? गागरोन, रणथंभौर, जालोर या सिरोही। तो इनमें से किस स्थान पर जोहर होने का उल्लेख नहीं पाया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा सिरोही में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किस जिले में कोई राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? इनमें से किस जिले में है कि राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? नहीं को बताना है। तो किस में नहीं है? गंगापुर में, सवाई माधोपुर में, भरतपुर में या चित्तौड़गढ़ में? तो किस जिले में राष्ट्रीय उद्यान नहीं है? नहीं को बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगापुर में। करेक्ट आंसर, सॉरी गंगानगर में। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये, गंगानगर पे नहीं है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किसने राजस्थान की बहरूपिया कला को विदेशों में प्रदर्शित किया? जानकीलाल ने, देवीलाल परवार ने, पुरुषोत्तम जी ने या उदय शंकर ने? तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा जानकीलाल ने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का राजपूताना में आरंभ कहाँ से हुआ था? नसीराबाद से, अजमेर से, एरिनपुरा से या आउवा से? तो अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का राजपूताना में आरंभ कहाँ से हुआ था? इसका राइट आंसर हो जाएगा नसीराबाद से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये।
अगला क्वेश्चन दे रखा हल्दी घाटी एवं खानवा से संबंधित जिलों का क्रमशः सही युग्म कौन सा है? ऑप्शन ए दे रखा उदयपुर एवं धौलपुर, बी दे रखा राजसमंद एवं करौली, सी दे रखा चित्तौड़गढ़ एवं धौलपुर, डी दे रखा राजसमंद एवं भरतपुर। तो इनमें से हल्दी घाटी और खानवा से संबंधित जिलों का क्रमशः सही युग्म कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा राजसमंद एवं भरतपुर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी भू राजस्व व्यवस्था राजा टोडरमल से संबंधित है? बटाई, जरीब, जब्ती या कनकट? करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा जब्ती। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, राणा कुंभा द्वारा निर्मित अचलगढ़ का किला किस स्थान पर स्थित है? पाली, आहोर, सिवाना या माउंट आबू? तो राणा कुंभा द्वारा निर्मित अचलगढ़ का किला किस स्थान पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से राइट आंसर बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा माउंट आबू में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, मकराना में मिलने वाले विश्व प्रसिद्ध संगमरमर की किस्म क्या है? कैल्साइट, डोलोमाइट, सिलिसियम या मार्बोनाइट? करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से? मकराना है उसमें मिलने वाले विश्व प्रसिद्ध संगमरमर की किस्म क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कैल्साइट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन रहेगा, सागरमल गोपा का संबंध किस रियासत से है? बीकानेर, उदयपुर, जैसलमेर या किशनगढ़? तो सागरमल गोपा है उसका संबंध किस रियासत से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा, सीताबाड़ी में किस जनजाति से संबंधित मेला लगता है? ग्रासिया, भीलमीणा, सहरिया, कालबेलिया। तो इनमें से सीताबाड़ी किस जनजाति से संबंधित मेला लगता है? राइट आंसर हो जाएगा सहरिया। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्न में से किस राजा को अभिनव भरताचार्य, हिंदू सुरतान, छाप गुरु, राई रायन एवं दान गुरु की उपाधियों से जाना जाता है? ऑप्शन ए दे रखा राणा सांगा, बी दे रखा राणा रतन सिंह, सी दे रखा राणा कुंभा, डी दे रखा महाराणा प्रताप। तो इनमें से किस राजा को अभिनव भरताचार्य, हिंदू सुरतान, छाप गुरु या राई रायन एवं दान गुरु की उपाधियों से जाना जाता है? कौन है इनमें से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राणा कुंभा को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा है, जॉर्ज थॉमस द्वारा सन 1800 में राजस्थान के किस राजस्थान के लिए क्या नाम दिया गया? राजपुताना, राईथान, राजस्थान या मरुक्षेत्र? तो जॉर्ज थॉमस द्वारा सन 1800 में राजस्थान के लिए क्या नाम दिया गया था?
इसका राइट आंसर हो जाएगा राजपूताना। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कर्नल जेम्स टोड द्वारा राजस्थान के इस क्षेत्र के लिए प्रारंभ में क्या नाम प्रयुक्त किया गया? राजपूताना, रायथान, राजस्थान या इनमें से कोई नहीं? तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रायथान। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दे रखा है, गंगानगर का प्राचीन नाम था। गंगानगर का प्राचीन नाम बताना है, आलोरा, रामनगर, श्रीमाल या जयनगर। तो गंगानगर का प्राचीन नाम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा रामनगर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जैसलमेर क्षेत्र को प्राचीन समय में किस नाम से जाना जाता था? वल्लदेश, मांड, ये वो भी दोनों या मरुवर। तो जैसलमेर क्षेत्र को प्राचीन समय में किस नाम से जाना जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वल्लदेश व मांड के नाम से। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, जैसलमेर शहर को निम्न में से किस लोकप्रिय नाम से भी जाना जाता है? सुनहरा शहर, गुलाबी शहर, नीला शहर या सफेद शहर। तो जैसलमेर शहर को किस लोकप्रिय नाम से भी जाना जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सुनहरा शहर के नाम से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? इनमें से सही सुमेलित कौन सा है? क्षेत्र और जिला बताना है। ऑप्शन, ऑप्शन इधर का बांगर बूंदी, बी इधर का वागड़ बांसवाड़ा, सी इधर का बाकर सीकर, डी इधर का गिरवा डूंगरपुर। तो इनमें से सही सुमेलित कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वागड़ बांसवाड़ा। करेक्ट आंसर क्या होगा? वागड़ बांसवाड़ा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दे रखा, तोरावाटी क्षेत्र किस जिले में स्थित है? सिरोही में, सीकर में, अजमेर में या कोटा में? तो तोरावाटी है वह किस क्षेत्र में, किस जिले में स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सीकर जिले में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्न में से कौन सा जिला राजस्थान के दक्षिणी पूर्व भाग, भाग में स्थित है? धौलपुर, सवाई माधोपुर, बाड़मेर या बाहरा। तो इनमें से कौन सा जिला है जो राजस्थान के दक्षिणी पूर्व भाग में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान अपने वर्तमान स्वरूप में एक नवंबर 1956 को आया। इस समय राजस्थान में कुल जिले कितने थे? जिलों की संख्या बतानी है एक नवंबर 1956 को। 22 जिले, 24 जिले, 26 जिले या 30 जिले। तो राइट आंसर क्या होगा इनमें से?
तो दोस्तों एक नवंबर 1956 में राजस्थान वर्तमान स्वरूप में एक नवंबर 1956 को आया। तो इस समय राजस्थान में कुल 26 जिले थे। कितने जिले थे? 26 जिले। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा 2011 की जनगणना जनगणना की दृष्टि से जयपुर छियासठ पॉइंट छब्बीस लाख अर्थात सबसे बड़ा जिला है। वहीं खालिस्तान सबसे छोटा जिला कौन सा है? धौलपुर, जैसलमेर, डूंगरपुर या उदयपुर? तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सबसे छोटा जिला है जैसलमेर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी में सरकार के द्वारा संभागीय व्यवस्था की शुरुआत दोबारा की गई। हरदेव जोशी द्वारा, शिवचरण माथुर द्वारा, हीरालाल देवपुरा द्वारा या भैरव सिंह शेखावत द्वारा। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा हरिदेव जोशी द्वारा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा सर्वाधिक नदियां वाला संभाग कौन सा है? कोटा, जयपुर, बीकानेर या उदयपुर? तो सर्वाधिक नदियों वाला संभाग कौन सा है इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा कोटा। करेक्ट आंसर क्या होगा? कोटा संभाग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा न्यूनतम अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला संभाग कौन सा है? अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला इनमें से संभाग कौन सा है न्यूनतम, कम से कम? जयपुर, अजमेर, बीकानेर या उदयपुर? राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अजमेर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा राजस्थान के कौन से जिले की आकृति धनुषाकार है? इनमें से धनुषाकार आकृति कौन से जिले की है? दौसा की, टोंक की, अजमेर की या बाड़मेर की? राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दौसा जिले की आकृति धनुषाकार है। कैसी है? धनुष के जैसी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.